कुल टेक्सटाइल निर्यात लक्ष्य का अड़सठ प्रतिशत हो चुका है पूरा। चालू वित्त वर्ष के पहले नौ महीनों के दौरान देश से गारमेंट निर्यात में लगभग 35 प्रतिशत की वृद्धि हो चुकी है और अनुमान है कि इस वर्ष की अंतिम तिमाही में भी गारमेंट निर्यात में बढ़त का दौर जारी रहेगा। ये कहना है कि apparel export promotion council APC के नवनिर्वाचित चेयरमैन श्री नरेंद्र कुमार गोयनका का विगत दिनों अपेरल एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल के चेयरमैन का पदभार संभालते ही उन्होंने कहा कि गारमेंट निर्यात में वृद्धि जो दौर बना हुआ है, वह आगे भी जारी रहेगा। इसी बीच डेढ़ अप्रैल दिसंबर के दौरान देश से कुल टेक्सटाइल निर्यात यानी टेक्सटाइल, गारमेंट वो हैंडीक्राफ्ट सहित में भी गत वर्ष की इसी अवधि की तुलना में लगभग इकतालीस प्रतिशत वृद्धि हो चुकी है। सरकार ने चालू वर्ष के लिए टेक्सटाइल सेक्टर यानी फैब्रिक, यार्न, गारमेंट, हैंडीक्राफ्ट आदि का निर्यात लक्ष्य चवालीस बिलियन डॉलर तय किया है। एपीसी की कार्यकारी समिति की बैठक में डॉक्टर ए शक्तिवेल से चेयरमैन का कार्यभार संभालने के बाद कहा कि देश से गारमेंट के निर्यात में जोरदार वृद्धि हो रही है। इस समय निर्यातकों के हाथों में जो ऑर्डर है, उन्हें देखते हुए कहा जा सकता है कि ये बढ़त वित्त वर्ष की अंतिम तिमाही में भी जारी रहेगी। श्री गोयनका के अनुसार दिसंबर 2021 में देश से गारमेंट का निर्यात 22 प्रतिशत उछलकर एक दशमलव चार छह बिलियन डॉलर का हो गया है, जबकि दिसंबर 2020 में निर्यात एक दशमलव दो शून्य बिलियन डॉलर का था। चालू वित्त वर्ष के पहले नौ महीनों यानी मार्च से दिसंबर के बीच देश से कुल ग्यारह दशमलव एक तीन बिलियन डॉलर मूल्य के गारमेंट का निर्यात किया गया, जो गत वर्ष की इसी अवधि में किए गए निर्यात आठ दशमलव दो दो बिलियन डॉलर की तुलना में पैंतीस प्रतिशत अधिक है। श्री गोयनका के अनुसार निर्यात लगातार बढ़ रहा है और वृद्धि की यह गति आगे भी जारी रहेगी। उल्लेखनीय है कि गत वर्ष कोविड उन्नीस के कारण वैश्विक अर्थव्यवस्था में आई मंदी के बाद भारत सहित प्रत्येक निर्यातक देश से गारमेंट के निर्यात में गिरावट आई थी। बहरहाल, अब विश्व बाजार में सामान्य होती स्थिति के बाद गारमेंट की मांग में वृद्धि हो रही है। यही कारण है कि भारत सहित चीन, बांग्लादेश, वियतनाम, पाकिस्तान आदि सभी देशों से निर्यात में बढ़ोतरी हो रही है। उनके अनुसार प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की सरकार द्वारा उठाए कदमों से गारमेंट निर्यात में ये बदलाव आया है। निर्यातकों में इससे नया उत्साह भरा है और वैश्विक सप्लाई चैन में और मांग में अनेक व्यवधानों के बावजूद भारत का गारमेंट उद्योग कोविड उन्नीस से पूर्व की स्थिति में लौट रहा है। केंद्रीय सरकार द्वारा गत दो वर्षों के दौरान सरकार द्वारा उठाए गए कदमों जैसे R O S C T L scheme, E C H S scheme, M S M I के लिए वित्तीय पुनर्गठन का package, national technical textile mission और पीएम मित्रा, प्रधानमंत्री mega integrated textile region and apparel park आदि से देश के गारमेंट सेक्टर को मजबूती मिली है। श्री गोयनका का मानना है कि वैश्विक मांग में सुधार हो रहा है। रेडीमेड गारमेंट उद्योग के हाथ में अच्छी संख्या में ऑर्डर हैं और इससे 2022 में भी निर्यात में वृद्धि की गति जारी रहेगी। हमें इस समय ब्रांड इंडिया पर।
फोकस करने की आवश्यकता है। ये काउंसिल परंपरागत और नए बाजारों में गारमेंट निर्यात को बढ़ाने के लिए लगातार प्रयास कर रही है। बहरहाल भारतीय निर्यातकों को विभिन्न विदेशी बाजारों में बांग्लादेश, कंबोडिया, तुर्की, पाकिस्तान, श्रीलंका आदि प्रतिद्वंद्वियों से ड्यूटी के कारण कड़ा मुकाबला करना पड़ रहा है। उनका मानना है कि विभिन्न देशों के साथ फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के बाद भारतीय निर्यातकों को प्रतिद्वंदी देशों के साथ समान अवसर प्राप्त होंगे। कुल टेक्सटाइल निर्यात इसी बीच देश से टेक्सटाइल निर्यात में उत्साहजनक रुख बना हुआ है। चालू वित्त वर्ष के पहले नौ महीनों के दौरान भारी वृद्धि हुई है और निर्धारित निर्यात लक्ष्य के अड़सठ प्रतिशत तक पहुँच चुका है। चालू वित्त वर्ष में अप्रैल दिसंबर में टेक्सटाइल, गारमेंट, हैंडीक्राफ्ट आदि का निर्यात का निर्यात लगभग इकतालीस प्रतिशत बढ़कर उनतीस दशमलव आठ बिलियन डॉलर पर पहुँच गया। इससे पूर्व वर्ष की इसी अवधि में निर्यात इक्कीस दशमलव दो बिलियन डॉलर का हुआ था। उल्लेखनीय है कि कोविड के कारण 2020 से 21 के दौरान सप्लाई चैन और मांग प्रभावित होने से देश से टेक्सटाइल निर्यात में भारी गिरावट आई थी। सरकारी अधिकारियों के अनुसार इस वर्ष अप्रैल दिसंबर के दौरान टेक्सटाइल सेक्टर निर्यात में वृद्धि की जो दर प्राप्त की गई है, वह कोविड उन्नीस से पूर्व की अवधि की तुलना में भी अधिक है। प्राप्त आंकड़ों के अनुसार में अप्रैल से दिसंबर 2020 के दौरान टेक्सटाइल सेक्टर का निर्यात 14.6 प्रतिशत बढ़ा था। वाणिज्य मंत्रालय से प्राप्त आंकड़ों के अनुसार अप्रैल दिसंबर 2019 की तुलना में टेक्सटाइल सेक्टर का निर्यात 31 प्रतिशत अधिक हुआ है। चालू वित्त वर्ष के लिए सरकार ने टेक्सटाइल सेक्टर के लिए 44 बिलियन डॉलर का लक्ष्य निर्धारित किया था और पहले नौ महीनों में लगभग अड़सठ प्रतिशत को पूरा किया जा चुका है। सामान्य तथा वित्त वर्ष की अंतिम तिमाही में निर्यात में अधिक वृद्धि होती है और टेक्सटाइल सेक्टर को आशा है कि वर्तमान स्थिति को देखते हुए।